अबात अजमेर में हुए साजिश की करेंगे कानपूर के बाद अजमेर में ट्रेन पल्टाने की बड़ी साजिश होई है वहां कालिंदी एक्स्प्रेस के डिरेल करने के लिए ट्रैक पर गय सिलेंडर रखा गया तो अजमेर में माल गाड़ी के सामने 70 किलो के दो सिमेंट ब्लॉक रखे गए गनिमत रही कि माल गाड़ी दोनों ब्लॉक को तोड़ते हुए आगे निकल गई राजस्थान में ट्रेन डिरेल करने की कोशिश का ये पहला मामला नहीं है से पहले कई मामले हो चुके हैं देखिए रिपोर्ट किसने रची ट्रेन डिरेल करने की साजिश आखिर कौन है साजिश का मास्टर माइंड क्या लाइफ लाइफ लाइन पार नापाक नजर है अजमेर की लामाना गाउं इस्तिद डिएफ सिसी कोरिडोर पर सिमेंट का ब्लॉक रेक्तर ट्रेन को बेपटरी करने का यहां पर प्रयास किया गया गनिमत रही की ट्रेन स्पीड से थी और सिमेंट को ब्लॉक को उड़ाते हुए वह आगे निकल गई इस सिमेंट के ब्लॉक को तोड़ते हुए आगे निकली यह वो ही जगह है जहाँ पर इस वारदात को अंजाम देने का प्रियास किया गया एक हजार तेरा ओबलिक तेईस तंबर प्लिलर के पास इस गटना को यहाँ पर ब्लॉक रखे गया उसका चूरा जो है इसी पट्रियों के आसपास देखा जा सकता है यह जो छोटे छोटे टुक्रे हैं वो यहाँ रखे ब्लॉक को उठाकर जब पट्री पर रखा गया उसके बाद के हैं किस मंशा से इस ब्लॉक को यहाँ पर रखा गया यह कैपाना अब मुश्किल है ट्रेन को लूटने की नियत से जो है इस वारदात को अंजाम दिया गया या फिर इसको जो है नुक्सान पोचाने के नियत से इसको जो है अंजाम दिया गया यह सभी जो है जाज के दाएरे में लिये जा रहे हैं एक के बाद एक जिस तरीके से ट्रेनों को ड्रेल करने की साजिश से पड़ता उठ रहा है सवालों की लंबी फेरिस्ट बंती जा रही है पहले उत्रकदेश के कानपूर में कालिंदी एक्सप्रेस को सिलेंडर से ट्रेल करने की कोशिश हुई और अब आज बेर में लिवे ट्रैक पर दो जगे 70 किलो के सीमेंट ब्लॉक रख कर मालगाडी को बल्टाने की कोशिश की गई लेकिन गनीमत रही कि दोनों ही जगे कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ यहां के आसपास के लोगों की शरारत हो सकती है या लूट के इरादे से हो सकता है क्या आपको क्या लगता है ऐसी घटनाएं अमूमन अलग-अलग इस्थानों पर देखने को मिल रही है अभी कुछ इस तरह का ट्रेंट चल रहा है कई इस्थानों पैसी घटनाएं हुई है अब इसके लिए तो जब तक एक्चुल क्लीमेल पकड़ में नहीं आएगा उसका क्या इंटेंसन था क्यों उसने रखा तो उससे पहले कुछ कहा नहीं जा सकता अज बेर बेस तनातना पागल गाउं पर ये वही रेलवे ट्रेक है जहां मालकाडी को डिरेल करने के लिए 70 किलो वजन के सीमेंट के ब्लॉक रखे गए लेकिन पुरेरा एमदाबाद रेलमार्क पर मालकाडी दोनों ब्लॉक को तोड़ते हुए आगे निकल गई इस दोरान काफी दूर तक सीमेंट के टुकड़े मिले इसकी शिकायत रेलवे कर्बचारियों ने मांगली आवास थाने में दर्ज कराई है अज बेर डिरेल की साज़श की जान शुरू हो गई है अधिकारियों ने मौके पर पहुँचकर हालात का जायसा लिया लेकिन अब बड़ा सवाल गे उड़ता है कि क्या आतंक के निशाने पर है भारतिय रेलवे लाइफलाइन पर किस की नजर है संदिक्तों से सवाल कहा जुड़े है तार ट्रेन डिरेल महस हादसा या कोई बड़ी साज़श लेकिन राजिस्तान में ट्रेन को डिरेल करने की ये कोई पहली साज़श नहीं है तारीकों पर गौर करें तो सत्रे दिन में तीसरी बार ट्रेन पलटाने की साज़श 28 अगस्त को 12 में छबडा गए मालगाली के ट्रेक पर बाइक का स्क्रेप फेका गया देईस अगस्त को पाली में एमदाबाद जोदपुर वंदे भारत ट्रेन पर ट्रेक पर रखे सीमेंट ब्लॉक से टकराई थी 8 सितंबर अजबेर के सरातना और बागल गाउं के बीच निलवे ट्रेक पर सीमेंट के ब्लॉक रखे गए मालकाली डिरेल होते होते बची कानपुर में ट्रेन डिरेल की साजिश में आतंकी एंगल से जाच जनसियां फिलाल इंकार नहीं कर रही है वहीं अजबेर में भी अग्यात पर F.I.R. के साथ जाच अधिकारियों ने तफ्तीश चुरू कर दी है लेकिन जिस तरीके से ट्रेनों को डिरेल करने की घटना आये बढ़ रही है तो कहीं ने कहीं बड़ी साजिश की तरह इशारा कर रही है इसके पीछे मकसद क्या था इसे लेकर जो है अब इस्थानिय पुलिस थाना पुलिस के साथ साथ जो लोग हैं वो जो जुट गए हैं और अलग-अलग इस्थानों पर टीमें बेजी गई है गाओं में बेजी गई है मुबाइल लोकेशन किसकी क्या आ रही थी उसको लेकर भी जानकर यहाँ पर जुटाई जा रही है और जल्द से जल्द इस मामले का खुलासा हो इसे लेकर भी यहाँ पर जो है कारवाई इस्थानिय पुलिस की ओर से की जा रही है और इस मामले में सुरक्ष एजन्सियों को भी शामिल करने की बात सामने आ रही है कैमरा परसल कोर्षिल सेन के साथ अशोक सिंग न्यूज एटीन अजमिर